दर्शकों, मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि बुधवार के दिन हम घर से क्या खाकर निकलें जिससे कि हमारा दिन शुभ रहे। आज हम कौन सी दिशा में जाएं, कौन सी दिशा में जाने से बचें, आज हम कौन से भगवान को पूजने की अधिक मान्यता है, आज हम कौन से वस्त्र पहनकर पूजा करें, आज हम ऐसा कौन सा उपाय करें या कहें कि टोटका करें जिससे कि हमारे सभी कष्ट दूर हो जाएं। तो आप हमारे साथ वीडियो में अंत तक बने रहें। मैं सबसे पहले बताने वाला हूं कि बुधवार को क्या खाकर बाहर जाना चाहिए। बुधवार के दिन, अगर बुधवार के दिन घर से बाहर निकलें तो धनिया का पत्ता खाकर निकलें। इससे कार्य में सफलता हासिल होती है और व्यक्ति जीवन में खूब तरक्की पाता है। बुधवार को कौन से देवता का दिन होता है? हिंदू धर्म में हर दिन किसी न किसी भगवान को समर्पित है। जैसे सोमवार भगवान भोलेनाथ को समर्पित है, मंगलवार हनुमान जी को, तो बुधवार गौरी पुत्र गणेश को समर्पित है। बुधवार के दिन भगवान गणेश की पूजा की जाती है। आपको बता दें कि बुधवार को भगवान गणेश के अलावा बुद्ध देव की भी पूजा की जाती है। बुधवार के व्रत करने से क्या फल मिलता है? बुद्धि, विद्या, वाणी, रिद्धि सिद्धि के देवता गणपति की पूजा बुधवार के दिन खास मानी जाती है। मान्यता है कि बुधवार का व्रत करने वालों की बुध ग्रह से संबंधित दोष से छुटकारा मिलता है। करियर में हर मोड़ पर सफलता मिलती है। मांगलिक कार्यों में किसी तरह की बाधा नहीं आती है। शक्तिशाली गणेश मंत्र कौन सा है? वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि संप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। गणेश जी का ये मंत्र सबसे अधिक लोकप्रिय है। इस मंत्र का अर्थ यह है कि जिनकी सुंड घुमावदार है, जिनका शरीर विशाल है, जो करोड़ों सूर्य के समान तेजस्वी हैं, वही भगवान मेरे सभी काम बिना बाधा के पूरे करने की कृपा करें। बुधवार की रात को क्या करना चाहिए? भगवान गणेश जी के मंदिर में जाएं और उन्हें 21 शमी के पत्ते अर्पित करें। शमी के पत्ते अर्पित करने से गणेश जी प्रसन्न होते हैं और करियर में आ रही बाधाएं दूर करते हैं। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार धन संबंधी समस्याओं से छुटकारा पाने के लिए बुधवार की मंदिर में जाकर पीपल के पेड़ के नीचे घी का दीपक जलाना चाहिए। बुधवार के क्या उपाय हैं? व्रत के करने के साथ साथ जातक को हरा वस्त्र, मूंगी कांस्य, घृत, पुष्प, कपूर, मिश्री, हाथी दांत, स्वर्ण पन्ना, दक्षिणा आदि का दान करना चाहिए। ऐसा करने से बुध के प्रभाव को कम किया जा सकता है और बुध के प्रभाव से होने वाली बीमारियों से बचा जा सकता है।
बुधवार के दिन क्या दान करना चाहिए? बुधवार के दिन पालक, साबुत मूंग, हरे या नीले रंग के कपड़े, हरी घास, कांसे का बर्तन, हरी चूड़ियाँ आदि चीज़ों का दान करें। इन चीज़ों के दान से भी कुंडली में बुध ग्रह की स्थिति मजबूत होती है। हरा रंग बुध ग्रह का सूचक है। यदि आप कुंडली में बुध ग्रह को मजबूत कर बनाना चाहते हैं तो हरे पेड़ पौधों का दान करें। बुधवार के दिन क्या नहीं करना चाहिए? ज्योतिष के मुताबिक बुधवार को दूध से बनी चीज़ें जैसे खीर, मिठाई या रबड़ी आदि खरीद कर घर नहीं लाना चाहिए और ना ही घर पर बना बनाना चाहिए। बुधवार के दिन बालों से जुड़ा कोई सामान, नए जूते, कपड़े आदि भी नहीं खरीदना चाहिए। बुधवार के दिन कौन सा उपाय करना चाहिए? बुधवार के दिन हरे रंग के कपड़े पहनने चाहिए और मूंग की दाल खानी चाहिए। बुधवार के दिन दुर्गा सप्तशती का पाठ करना ना भूलें। साथ ही बुधवार के दिन भगवान गणेश जी की पूजा के लिए समर्पित होता है, इसीलिए इस दिन गणपति बप्पा को दूर्वा घास जरूर अर्पित करनी चाहिए। बुधवार को कौन से देवी देवता की पूजा की जाती है? बुधवार के दिन भगवान गणेश जी के साथ ही बुध देव की भी पूजा करें, इससे गणेश जी प्रसन्न होते हैं और बुध देव की भी कृपा प्राप्त होती है। बुधवार के दिन पूजा में गणेश जी को मोदक का भोग जरूर लगाएं, इससे बुध ग्रह से संबंधित दोष दूर होते हैं। गणेश जी का महामंत्र कौन सा है? वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि संप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। यदि आप भगवान गणेश जी को प्रसन्न करना चाहते हैं तो गणपति जी का ये मंत्र सबसे सरल और प्रभावशाली माना जाता है। ये मंत्र जितना सरल है उतना ही प्रभावशाली भी माना जाता है। गणेश जी का प्रिय भोजन कौन सा है? गणेश जी उत्सव के पहले दिन यानी गणेश चतुर्थी को आप बप्पा की पूजा अर्चना करने के बाद उन्हें मोदक का भोग लगाएं, क्योंकि मोदक गणेश जी को सबसे अधिक प्रिय हैं, इसीलिए गणेश चतुर्थी की शुरुआत इसी भोग से करें। गणेश जी का बीज मंत्र क्या है? ओम गंग गणपते नमः। भगवान श्री गणेश जी के बीज मंत्र गंग का जाप कर आप अपनी सभी कामनाओं को प्राप्त कर सकते हैं। बीज मंत्र से मिलकर बने मंत्र ओम गंग गणपते नमः का जाप करने से सभी मनोकामनाओं की पूर्ति होती है और आर्थिक प्रगति तथा समृद्धि भी प्राप्त होती है। बुधवार को खाने में क्या खाना चाहिए? बुधवार के दिन साबुत मूंग दाल, हरा धनिया या पालक और सरसों का साग खाना चाहिए। इसके साथ ही खाने में हरी मिर्च का प्रयोग जरूर करें। फलों में बुधवार को अमरूद खाएं तो सबसे अच्छा होगा और इसके साथ ही पपीता खाना भी अच्छा माना जाता है। गणेश जी को दूर्वा चढ़ाने से क्या लाभ होता है? अक्सर आपने भगवान गणेश जी की पूजा में दूर्वा का उपयोग देखा होगा। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार बप्पा को दूर्वा अति प्रिय है। कहते हैं कि भगवान गणेश जी को दूर्वा अर्पित की जाए। वे प्रसन्न होकर अपने भक्तों की हर मनोकामना पूरी करते हैं। बुधवार का कौन सा टोटका करना चाहिए? इस समय भगवान गणेश जी को पीले चंदन से तिलक लगाएं। इसके पश्चात तिलक को अपने माथे पर लगाएं। ऐसा करने से भगवान गणेश जी का आशीर्वाद प्राप्त होता है। अगर आपकी आर्थिक स्थिति कमज़ोर है तो बुधवार के दिन पूजा के समय भगवान गणेश जी को पूजा और मोदक अर्पित करें। राधे राधे, जय श्री राधे। मतलब भगवान गणेश जी को दूर्वा और मोदक जरूर अर्पित करें। राधे राधे, जय श्री राधे। दर्शकों, हमारी वीडियो आपको कैसी लगी आप कमेंट करके अवश्य बताएं और हमारे YouTube channel Shri Narayan Prasadam को ज़रूर subscribe करें। राधे राधे, जय श्री राधे।